आसमान से गिरे खजूर में अटके, ये कहावत तो आपने बहुत बार सुनी होगी, पर यही सिलसिला या कहावत अभी किसान भाइयों पर लागू हो रही है और उनकी एक समस्या जो कि काफ़ी बड़ी दिख रही थी वह थोड़ी बहुत सुलझी तो उनके सामने एक और समस्या आ गई है जो कि अभी काफ़ी विकट है। जी हाँ किसान साथियों, हम बात कर रहे हैं किसानों की जिन्होंने खरीफ में फसल लगाई थी और काफ़ी उत्साह के साथ काफ़ी ज़्यादा लागत या खर्चा भी उसमें लगाया था, पर उसके अनुरूप उत्पादन आता हुआ अभी नहीं दिख रहा है, क्योंकि पहले बारिश की खेच के कारण फसलें सूख गई, खराब हो गई और बची खुची फसलें अभी इल्लियाँ या कीटों द्वारा चट कर ली गई हैं और इतना खतरनाक नज़ारा अभी इल्लियों ने कर दिया है कि फसल के सामने किसानों को देखने में भी दिल पसीज जाता है। तो ऐसी ही खबर आज के इस वीडियो में हम देने वाले हैं, जिसमें पूरी जानकारी आपको देंगे। तो वीडियो पसंद आए, हमारी मेहनत पसंद आए, हमारा किसानों के प्रति जो बताने का तरीका है वो पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक और सरकार तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप फेसबुक पर शेयर करें और इसे ना वायरल करें कि यह सरकार तक पहुंच जाए। क्योंकि किसान साथियों, नाच गानों के वीडियो को तो आप लाइक भी करते हो, शेयर भी करते हो, पर किसानों की वीडियो को कौन लाइक करता है और कौन शेयर करता है यह इस वीडियो के बाद ही पता चलेगा। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि किसानों की आस या उम्मीद है वह बनी रहे, किसान जिंदा रहे और देश का पेट भरता रहे। तो किसानों की मदद के लिए यह काम आप ज़रूर करें। तो ये है नज़ारा, आप देख सकते हो कीटों का इतना अटैक है, गुलाबी सुंडी, काली इल्ली और जो हरी इल्ली है, सेमुलिपुर इल्ली है, उसका इतना ज़्यादा अटैक है कि किसान भाई खेतों में जाकर देख रहे हैं तो उनकी न तो फलियां मिल रही हैं न पत्ते मिल रहे हैं। सिल सोयाबीन की जो डंठल है वह खड़ी है और इसके कारण किसान भाई काफ़ी हताश हैं। इल्लियों के प्रकोप के बाद एक फंगस जनित रोग भी लगा है, क्योंकि पहले बारिश की खेच के कारण तनाव में आ गई, फिर जो है बारिश गिरी तो उमस के कारण और अधिक नमी के कारण जो है फसल में फंगस जनित रोग लगे। जो तस्वीर आप देख रहे हो यह फंगस का पूरा प्रकोप है, जिससे फलियां जहां के जहां झुलस गई हैं, मुरझा गई हैं और पत्ते बिल्कुल ही कोड़ने या जो मुड़े हुए या जो अपन पीले पत्ते देख सकते हैं इस प्रकार हो गए हैं। तो इस प्रकार से जो कीटों का और फंगस का अटैक देखने को मिला है, जिससे कि अधिकतर किसान भाइयों की फसलें प्रभावित हो चुकी हैं। पहले बारिश की खेच के कारण काफ़ी ज़्यादा फसलें सूख चुकी थी, जिनमें फसल में किसानों की कटाई भी नहीं हो पाएगी और उनमें कोई भी उत्पादन उनका आने का नहीं है। उसके बाद 10 से 20 प्रतिशत किसान भाइयों की फसल कुछ बची थी, उनमें इल्लियों और बीमारियों ने काफ़ी ज़्यादा प्रकोप फैलाया है, जिसके कारण फसलें बिल्कुल ही बर्बाद और तबाह हो गई हैं। यह नज़ारा आप देख सकते हो, इल्लियाँ फलियों को चट कर रही हैं, पत्तों को चट कर रही हैं और बिल्कुल सोयाबीन का डंठल ही किसान भाइयों के हाथ में आ पा रहा है, जिससे उनकी मुनाफा तो दूर की बात है, उनकी कटाई या जो मेहनत लगेगी वह लागत भी अब नहीं निकल पाएगी। तो सरकार से निवेदन है कि जिस भी राज्य में नुकसान हुआ है, क्योंकि यह एक राज्य में नहीं पूरे भारत में जहां पर भी खरीफ की फसलें लगी थी, ये दो समस्याओं का सामना किसान भाइयों को लगातार करना पड़ा है। तो सरकारें सभी जगह की ध्यान दें और किसानों पर जो है पूरा फोकस करें, ताकि जो है किसान भाई बच सके और किसान भाई अगर बचेगा तो वह अन्न का उत्पादन करेगा और पूरे देश का पेट भर पाएगा। तो किसानों को बचाना अभी फ़िलहाल ज़रूरी है। काफ़ी ज़्यादा दो प्रकोप हुए हैं, एक तो सूखे का संकट हुआ था, उसके बाद जब बारिश गिरी तो कुछ फसलें बची थी, उनमें इल्लियों का और कीटों का और रोगों का प्रकोप इतना हुआ है कि फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। तो सभी जो है सरकारों को ध्यान देना चाहिए, muaawaja देना चाहिए और तत्काल से तत्काल Rahat Rashi डालकर किसानों की मदद करनी चाहिए और इस संकट से किसानों को निकालना चाहिए ताकि वह आगे आने वाली दूसरी फसलों में लग जाए। गेहूं की फसल है या अन्य फसलें आगे जो लगने वाली हैं उनकी तैयारियों में लगे, उसके पास पैसा होगा तो वह तैयारियों में लग पाएगा, नहीं तो आगे आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा संकट का सामना देश को करना पड़ सकता है। तो ऐसी स्थिति में सरकारों को मदद करनी चाहिए किसानों की और किसानों को भरोसा बनाना चाहिए कि वह अपनी उम्मीद कायम रखें और हम तुम्हारे साथ हैं। ऐसी चीज़ें सरकारों को किसानों के साथ करनी चाहिए। तो किसान साथियों और देशवासियों, आप देख सकते हो प्रकृति का कुछ प्रकोप ही हम इसे मान सकते हैं कि जो पहले बारिश की खेच के कारण फसलें बर्बाद हुई, कुछ फसलें बची थी तो इल्लियों, कीटों और बीमारियों के प्रकोप से फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। अब इनका उत्पादन बिल्कुल भी नहीं आएगा। किसानों को कीटों के कारण इतनी परेशानी का सामना करना पड़ा है कि उनकी लागत तो दूर की बात है, कटाई का पैसा भी नहीं निकलने वाला है। तो यह जानकारी आपको कैसी लगी? हम हमेशा किसानों के साथ खड़े हैं, किसानों का हौसला बढ़ाते रहेंगे और किसानों की आवाज़ सरकार तक हमेशा पहुंचाते रहेंगे। तो आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें। इसके अलावा आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो वह भी जो है कमेंट कर सकते हो, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का हम प्रयास करेंगे। इसके अलावा जिन किसान भाइयों की कुछ फसल बची हुई है तो उनमें तत्काल इल्ली मारने की दवाई कौन सी है उसका वीडियो भी डाल रखा है और आप सारी जानकारी खेती से संबंधित चैनल पर जाकर देख सकते हो। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में।
तब तक।
के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।